तो गाइस आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप लोग अपने WhatsApp में Android 11 plus media migration कर सकते हो बहुत ही ईजिली। एंड बहुत सारे लोगों के फ़ोन में ये प्रॉब्लम चली गई है, तो इसको कैसे सॉल्व करना है एंड इसका क्या यूज है मैं आपको पूरा एक्सप्लेन करूंगा। तो भाई वीडियो को पूरा कंप्लीट देखिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपको अपने WhatsApp को ओपन कर लेना है, then आपको थ्री डॉट पे जाना है। थ्री डॉट पे जाने के बाद सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग में आने के बाद अगर आप डाटा एंड स्टोरेज में आओगे तो आपको एकदम नीचे के साइड में मिल जाएगा मीडिया डिस्प्ले, जहां पे आपको मिल रहा है Android 11 plus media migration. तो भाई ये चीज़ ये है कि जिस भी भाई लोग का फ़ोन Android 11 पे बेस्ड है उनके लिए Media Migration हो रहा है। तो भाई इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। Then यहाँ पे आपको आ जाए क्रिएट न्यू फोल्डर का। सिंपली आपको एक फोल्डर को क्रिएट कर लेना है एंड उसका नाम होना चाहिए WhatsApp नाम का फोल्डर क्रिएट कर लीजिएगा। Then आपको यूज़ the folder पे क्लिक कर देना है। Then आपसे एक्सेस मांगेगा, अलाउ एक्सेस पे क्लिक कर देना है एंड यहाँ पे आपका जो Media Migration हो जाएगा वो पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तो भाई लोग यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मेरा Media Migration जो है वो पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है। एंड आप तो भाई अगर आपको ये वीडियो पसंद आई एंड आप ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस को देखना चाहते हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस मैं मिलता हूँ नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।